हेलो दोस्तों तो ये देखिए बेसन की बर्फ़ी है। इतनी यमी कि मावा की बर्फ़ी भी इसके आगे फेल हो जाए। तो चलिए बताते हैं कैसे ये बनेगा। मैं क्या कर रही हूँ, एक कटोरी से थोड़ी सी मतलब पौना एक कटोरी मैंने यहाँ घी ले लिया है, उसे मेल्ट कर ली थी, इसलिए ऐसे पतला लग रहा है। और उसी कटोरी से दो कटोरी मैंने बेसन लिया। इतनी अच्छी मेजरमेंट है कि आपको मतलब वज़न करने की कोई दिक्कत ही नहीं होगी। बस पौना कटोरी मतलब लेना, एक कटोरी से थोड़ी सा आधा उंगली कम लेना घी, आप घी लेना यहाँ। और दो कटोरी उसी कटोरी से, जिस भी कटोरी से ले आप बेसन लेना। घर का बेसन चाहिए, पैकेट का नहीं चाहिए, यानी चक्की का पिसाया हुआ। इसे भूनेंगे तब तक 12 से 15 मिनट। तो बगल वाले गैस पे मैंने रख दिया, उसे भूनेंगे धीरे धीरे। तब तक मैं इस वाले गैस पे ना चाशनी बना लेती हूँ। तो जितना घी था ना उतना ही शक्कर है, मतलब कि एक कटोरी से थोड़ा सा कम, और पानी उतना ही डालूँगी, बस शक्कर डूब जाए इतना डालना है पानी। घी और शक्कर एक कटोरी में आधा आधा इंच कम, बस पौना एक कटोरी मतलब घी है तो पौना एक कटोरी शक्कर था और दो कटोरी यहाँ बेसन था। इसकी चाशनी बनाऊँगी और बगल में बेसन को मैं भूनती रहूँगी। बेसन कम से कम 10 से 12 मिनट अच्छे से भुनेंगे और चाशनी का एक तार बनाएँगे। जब घर में कुछ भी ना हो, मीठा खाने का मन करे तो ये मिठाई ज़रूर बनाइए। बर्फ़ी फटाफट बनती है और बहुत यमी, बहुत टेस्टी लगती है। तो इसकी मैं एक चाशनी बनाऊँगी एक तार की। तार कभी भी कोई भी मिठाई की चाशनी मेन होती है। अगर आपको चाशनी बनाने आ गई तो समझिए आपको मिठाई बनाने आ गई। पर यहाँ तार चाहिए मोटी तार, पतली तार नहीं चाहिए कि जो बने और टूट जाए, नहीं, मोटी तार चाहिए। और जैसे बेसन भून जाएँगे ना इसमें डाल देंगे। तो जैसे ही चाशनी बन जाएगी मैं आपको दिखाऊंगी। यहाँ थोड़ा सा मैंने येलो कलर डाला है, जैसे मार्केट में कलर डालते वैसे मैं भी आपको कलर ही डाल के दिखाऊंगी। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा येलो कलर डाला है और ये देखिए मेरी तार बन रही है, मोटी तार बन गई। तो ये हमारी रेडी हो गई है चाशनी। मैं इसे बगल में रख दूंगी पर गैस बंद हो जाएगा क्योंकि मेरी चाशनी रेडी हो गई। और यहाँ मैं बेसन दिखा रही हूँ, कम से कम पाँच सात मिनट हो गए और पाँच सात मिनट इसे रोस्ट करेंगे। बेसन को तब तक भूंजेंगे हम जब तक पूरे घर में इसकी गंध न फैल जाए। पता मैं कैसे चेक करती हूँ। बेसन भूनने के बाद गैस बंद करके मैं बाहर चली जाती हूँ। अगर पूरे घर में बाहर आ गए तो समझो कि मेरी बेसन भून गई, क्योंकि गैस के सामने आपको गंध नहीं आती है। और इसे थोड़ा थोड़ा पानी का छींटा दे के फिर इसे भूनेंगे। पानी के छींटा डालेंगे दो से तीन बार और इसे धीरे धीरे लो फ्लेम पे भूनेंगे कम से कम 10 से 12 मिनट। ये हमारी बेसन भून के रेडी हो गई। इसमें हम डाल देंगे चाशनी और ये हो जाएगी फटाफट हमारी बेसन की बर्फ़ी बन के रेडी। पर याद रहे ये बेसन की बर्फ़ी बहुत यमी लगती है और कम से कम रूम टेम्परेचर पर 10 दिन ही चलती है। और मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो please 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 like share subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो इसे चाशनी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे दो से तीन मिनट। और घर में जब भी मन करे मीठा खाने को, कुछ भी ना हो मावा हुआ तो बेसन के बर्फ़ी बना लीजिए। और यहाँ मैं थोड़ी सी डालूंगी इलायची पाउडर, ज़्यादा नहीं, आधा टीस्पून इलायची पाउडर डालूँ डालूँ। और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि मैं पहले नहीं बोलूँगी सब्सक्राइब करने को, लाइक शेयर करने को, पहले एक रेसिपी ट्राई करिए फिर उसके बाद जमे तब करिए। ये पता तब तक भूनना है दो से तीन मिनट, ज़्यादा नहीं भूनना है। मतलब एक हलवा जैसे होता है ना, हलवा के डो एक जैसे हलवा आप बनाते होंगे किसी भी चीज़ के, मूंग दाल के, रावा के, वैसे होना चाहिए। एक तरफ इसका डो बन जाए उतना नहीं चाहिए, बस हलवा जैसे होनी चाहिए। तो ये हमारी बन के रेडी हो गई। मैंने एक टिन ले लिया है, मेरे पास तो एक केक का टिन है, उसमें बटर पेपर मैंने लगा लिया। आपके पास केक का टिन ना हो, प्लेट हो, उसी पे थोड़ा सा घी लगा के ऊपर से ड्राई फ्रूट मैं नीचे डालूंगी। नीचे से क्या होता है ना, पहले ड्राई फ्रूट डालने से पिस्ता बादाम मैंने स्लाइस कर लिया था, एकदम अच्छा आता है सेल्फस इसका, मतलब कट करने में एकदम फिनिशिंग आती है। तो मैं बेसन डाल देती हूँ, पूरा भुना हुआ बेसन अपना। और पता है ये थोड़ा टीन बड़ा है तो थोड़ी सी पतली बन के रेडी हो जाएगी ये, पर आप थोड़ी बड़ी टीन लेंगी, हाइट में बड़ी हो छोटी साइज़ में हो तो अच्छी उसकी साइज़ आती है। तो ये देखिए मैं रात भर रखी थी, मेरा सेट हो गया है पूरे अच्छे से। मैं सुबह निकाल के आपको दिखा रही हूँ इसे कट करके। धीरे धीरे दोनों हाथों से हल्के से निकालिए। अगर आपके पास टीन नहीं हो तो प्लेट हो, प्लेट में घी लगा के नीचे ड्राई फ्रूट नीचे डालिए, उसके ऊपर जो बेसन का बनाए थे बर्फ़ी के लिए अपन डो, वो डालिएगा। तो देखिए हमारा सेट होके रेडी हो गया। मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ। मैंने इसे सेट किया था रूम टेम्परेचर पर, फ्रिज में नहीं, क्योंकि अभी ठंडी चल रही तो फ्रिज में मैंने सेट नहीं किया। तो थोड़ी ये साइज़ से बर्फ़ी के हाइट से पतली है, पर बर्फ़ी मोटी भी होती है पतली भी होती है। क्योंकि मेरी टीन थोड़ी बड़ी थी, आपकी टीन थोड़ी छोटी हो, छः इंच का तब लीजिए। तो मैं इसे कट करके दिखाती हूँ। देखिए ड्राई फ्रूट कितनी अच्छी ऊपर से बनी है और सेट हो गई है। इसे मैं कट कर दूँगी, आपको जिस साइज़ में कट करना उस साइज़ में कट कर दीजिएगा। और मैं इसे कट करके इसको एयर टाइट डब्बे में मैंने रख दिया था, मैंने रख दिया था इसके बाद फ्रिज में। फ्रिज में क्या होता है, जो चीज़ बाहर दस दिन रहता है वो फ्रिज में पंद्रह दिन आराम से चलता है। कुछ नहीं तो मेरी एक कोई भी मिठाई उठा के बनाइए, तभी आपको लगेगा कि हाँ मेरी रेसिपी कैसी होती है। अगर मेरी रेसिपी आपको जमती है तभी आप फॉलो करिए, मुझे नहीं जमती मत करिएगा। पर एक भी रेसिपी आपको जम गई तो please please like share subscribe ज़रूर करिएगा, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। और जो डिमांड करेंगे ना मैं ज़रूर वो रेसिपी लाऊंगी, चाहे मिठाई हो चाहे इंडिया की कोई भी डिश हो, आप डिमांड तो करिए, मैं ज़रूर बनाऊंगी। तो मैं चौड़े चौड़े अपने हिसाब के साइज़ से मैंने कट कर दिया। आप थाली में लेना तो थाली में ही कट कर दीजिए, क्योंकि थाली में निकलेगा नहीं। अगर बटर पेपर हो तो लगा लीजिए, नहीं तो कट करके थाली में तब उसमें से एक एक पीस निकालिएगा तो सबसे बेस्ट होगा ये। और ये मिठाई यमी लगती है। इसके बाद मैं और बहुत सी मिठाई लाने वाली हूँ। ऐसे तो मैं अभी तुरंत एक दो दिन में लाऊंगी, वेट लॉस की लड्डू लाऊंगी, पूरी की पूरी जो वेट लॉस पे डाइट पे रहते हैं उसके लिए लड्डू लाऊंगी मैं।
तो ये देखिए हमारी बर्फ़ी बन के रेडी हो गई और फटाफट आप भी बनाइए और कमेंट करिए ये रेसिपी आपको कैसी लगी। याद रहे मार्केट की पैकिंग वाला बेसन नहीं चाहिए, चक्की का पीसा हुआ हो तो चलेगा, क्योंकि वो बहुत बारीक होता है, हर जगह वो नहीं चलता है। तो इसके लिए आपको बेसन लेना पड़ेगा, तो चक्की का जो बेसन मिलता है या खुला बेसन मिलता है वही लेना पड़ेगा आपको। तो फ्रेंड फटाफट कमेंट करें कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, जमी या नहीं जमी, अगला रेसिपी कौन सा डिमांड है ताकि मैं उस पर काम करूं। तो फिर मिलते हैं नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। Please please like share subscribe ज़रूर करिएगा। थैंक you friend मेरी वीडियो पूरा देखने के लिए।